रादे किशना प्रेंट्स वेलकम भाग माई न्यू ब्लॉग फिर से स्वागत आप सब्रूंग मरें न्यू ब्लॉग में तो बच्चे हमारे तो चले गए हैं इस्कूल और क्योंकि आज मंदे है तो फोल्डे स्कूल फिलाल खूहू को तभी टेस्ट चल रहा है पुरुद्र म्योंकि अधी रखें और श्राइज और यहां पर फैले से अक्राइब मासाले से बादें इसी वजये से वाएं में ज्यादा ओवार मशाले हैं तो मसाले हमारे पके हमें पानी में डालें के बाद जो मश्रूम बॉयल करके रखा हुआ तो बॉयल करके कट करके उनको डाल देंगे और आज थोड़ा पनीर बना थोड़ा फास्ट बन रहा है तो आप लोग देख लिजेगा और इसके बाद में फिर अच्छे से मसाले पका लिए तेल सेपरेट होगे नमक डाल दिया में स्वादा इसके बाद फिर थोड़ा सा और पका लेंगे जिसमें के जो मसाले हैं और मिश्रूम के साथ अच्छे से पक जाए देर हमने डाल दिया यहां पर कटा हुआ पनीर धाय सुग्राम था और हमने यहां पर ज्यादा तीखा नहीं बनाया तो तो दो तीन हरी मिश एज टिस डाल जिसको खाना होगा वह अपना खालेगा जैसे के बाप और हम ही खाएंगे दोनों लोग और को खाएगा तो बच्चे तो खाएंगे बच्चों के वज़े से मैंने थोड़ा सा सिंपल ही बनाया हुआ तो यहां पर हमने डाल दिया गरम करके पानी और इसके बाद इसको अच करब डाल दिया फ्रिश क्रीम डाल दिया मिल्ट क्रीम इसके बाद इसको चला लेंगे चलाने के बाद में तो यहां पर हमने डाल दिया धनिया डालने के बाद मेरा पनीर बनकर के तयार हो गया तो यहां पर इस बार हमने कसूरी में थी नहीं डाला हुआ था और इसके मेरे माइंड से निकल गया था आप डाल सकते हैं ना भी डाले दोनों ही चलेगा तो चलिए मैं मैं बचों को खाना के लाती हूं तो यहां पर रोटी सेख देथी यहां पर यह देखे हैं हमारा जो पनीर है आज बहुत स्पेट में जल्दिस बनाया हुआ था और यह बनाया है तो पहले की है संडे वाले किटी वाले दिन की तो बच्चे फिर सो गए थे तो यहां पर गुड मॉनिंग आज में थोड़ा सा देड़ से जगें बच्चे चले गए हुए हैं तो उस समय का हमने नहीं शूट कर पाई और इसके बाद इस समय है पूरा सन्ना टात यह कोई काम है वो लीकेज कर रहा था काफी टाइम से मलब पानी समय जो कांटीनिव बह रहा था तो काफी दीवार गेली हो गई थी तो बाहर आया हुए प्लंबर तो अभी उसका काम हो जाए दिन मैं जाओंगे नहाने तो तब तक मैं मैंने सुच चलो बैठी हूं तो आप ल ककोडा और अपनी जो हम लोग ओन लेंगज में बोलते हैं तो बंद कर रही लेकिन मैं मताओं यह हैब्रीड वाली है और इतनी बड़ी-बड़ी धाए सुग्राम में सिर्फ तीन ही है यह देखिए तो सिर्फ तीन ही थी यह धाए सुग्राम में मुझे तो क्योंकि इतनी बड़ी जो ककोड़ा है मेरे यहां फर्स्ट टाइम आया हुआ है और देखिए उनको ऐसा बनता है इसको तो खाने मलब बनाने के बाद ही पता चलेगा खाऊंगी तब पता चलेगा कि इसका स्वाद कैसा आता है तो यहां गरम इतनी ज्यादा पड़े कि अपनी ओन लेंग तो यहां पर हमने तुवार दाल बना रहे हैं और तो बस तुवार दाल में क्या मसाले नमक हल्दी घी या तेल कुछ भी डाल दो हींग डाल दिया बस उसको मैंने पकने के लिए चोड़ दाल मैंने सुबा को भीगो रखी हुई थी और इसके बाद चलिए अपने जो अधिया रही थी वहला काफी बड़े बड़े दे डाहे सुक्रा में सिर्फ तीन ही चड़े हुए थे तो चलिए इनको कट करूंगे साथ में चाय पीती जाओंगी चाय पीते हुए अपना यह भी काम करेंगे तो चलिए ले चलते हम दोनों ही काम नुपता थे एक साथ में video यहां जाय भीर बीट जाओंगी और सब्जी हो कट कर लोंगे दो में तो फिर थोड़ा से आमने ऐसना इसका प्याज का डालने ने के बार इसमें डालभाश प्यार्स Payas ब्राउन हाथमय का चल करेंगे अ तो इसमें राल देगे एसमें जाक्णा प्णा ट्राइकं करेंग वाले हैं वह उनमें इतना ज्यादा वह नहीं होता है मतलब इसके बारे में ज्यादा कुछ नहीं बता पाएंगे थोड़ी दिर में इसको चलाते रहें क्यों कि थोड़ी सब्जी थी तो हमने चोटी अली कडाई यूज किया वह इंदर उदर फिसली जा रही है तो होता है चलता है और इसके बाद थोड़ी थोड़ी देर में इसको चलाते रहेंगे और मुझे कुछ समझ में कमा रहा था तो यह पूरी सी त्वराई करने के सौंच रहे थी और वह एजीटीं थि त्वह झाल देंगे जिसमें किसकर जो मॉस्चर है थोड़ा सा और बाहर आएगा तो यह थोड़ी इससी प्राइ करने में अच्छी रहेंगे तो इसमें थोड़ा से टाइम लगेगा क्योंकि इसको फ्राइ करना है थोड़ा सा रख करके ब sudahap कररें फ्रहतें फिर दो से तीर मैंने बात तो चल्ट छूटा इसमें एक मिर्ची डाल दी हुई है और वैसे नहीं डाली कि मुझे उसमें पता है कि मुझे डालना इसके बाद दीखे थोड़ी देर बाद भूनते भूनते इसमें अभी यह कलर आया है फिलाल अभी हमने इसमें कोई इसमें नमक के अलावा थोड़ी देर बाद इसमें और यह कलर आ गया अचा वह वाली उसकी इसकी पतली होती है तो जल्दी से फ्राई हो जाती आप लोग यह भी याद रखिएगा तो आप यह फ्राई हो चुकी इससे ज्यादा फ्राई नहीं होंगी अधर वैसे जैसे मैं कर तो यहां पर हम ब्लाष्ट में जो फ्राई हो गए थी तो हम इसमें डाल देंगे थोड़ी से हल्दी डाल दिया थोड़ा सा धनिया पाउडर और बहुत थोड़ा सा डाल दिया मिर्ची पाउडर मलब एक ही पिंच डाला हुआ था क्योंकि फर्स्ट टाइम मैं कोई रिस्क यह वाली सब्जी तो आप लोगों को दिखाना बनता ही बनता है तो लाइट गई फिर आ गई थी इसके बाद चलिए तो इसको मैं गैस को करती हूँ बन धकर करें छोड़ दूँगी फिर इसके बच्चे आ गए थे तो कुहू जो कल मुझे पर्स मिला हुआ था कुहू को इतना पसंद आये देखो इसकी अपनी चाल्यू आभ पूरीपर्स की उसने पूरी एक इक बता के लीजी मट ये ममीजे इसमें ये देखे उसको लिब‌क्री इसे मिला वह अपना देख रही है निकाला यहां पर मला उसको एक एक चीज उसने पूरी बता दी क्या है क्या ने तो चलो इनको डाट करके खाना किलाते हैं तो यहां पर अभी पापा नहीं तो सब्जी निकाली इनको थोड़ी से मुझे लगा साथ पसंद आये नाये और बच्चों कर जा करके खाना दे करके अब खाना खाएंगे रही बज़राया तो बस उनके खाने का टाइम हो गया है बलकि लेठ ही हो गया है और यार तो मैं बताओं कि सब्जी उनको बहुत पसंद आये सब्जी तो बहुत अच्छी बनी हुई थी बस थोड़ा सा फ्राइब करने में थोड़ा सा टाइम लगा सब्जी अच्छी बनी थी टेस्ट वाइस सब्जी बहुत अच्छी थी चलिए फिर यहां पर शांती आगे तो उसको चाय दी करके आते हैं फिर आकरते मैं अपनी चाय ले जाओंगी और इसके बाद फिर मैं बनाने वाली हूँ अभी रात के खाने में भिंड़ी और जरूरf लां लाइक कमेंट करना तो चलिए बिली काटती हूं नहीं डेली डेल्ली मेरे बैकर देली काटेन सब्लिए और इससे साथ में तो ड़चय करने वाली है कैकि टो बच लिए लेट हो जाएगा बार ने बाद में तो चलिए फिर सबड़ी चौक्ते और एहां consult पर सब्जी चौक देंगे जिसमें की बच्चों के लेट ना हो तो इस समय लोगों का तो कुहू पॉप्सिकल लेकर आई हुई थी तो उसको पसंद आता है तो जपना खा रही थी तो चलिए तो यहां पर हमने सब्जी चौक दी बिंडी डाल देंगे और बिंडी तो हमारे प चलाने के बिंडी देंगे तो यहां पर हमने बिंडी डालने के बाद इसको धुक करके पकाएंगे 202-20 मिनट के लिए वे बीच बीच में चलाते रहेंगे जिसमें की बिंडी जोह सौफ्ट हो जाए और यह देखे तो बिंडी अच्छे से वारी चला दिआ दुक अगे जि दो मिनट के लिए और इसके बाद फिर इसको फिर से चलाएंगे तो यह देखिए थोड़ी देर बाद यह अपना बार दो दो मिनट में चलाते रहें और फिर डालने के बाद इसका जो मॉस्ट्र है और थोड़ा सा डेड़ हो जागा बिंडी जो है लगबर लगबर हमारी 70% पर उद्ञाब जाया सहर जाल क Ойार्थ खायए और परपाऊजा वटर गव्यानचा के से लगबरा कि हम्हासे दो फड़ाया के खाए निटेडिय। तो आज के हमारे डिनर में बस भिंडी की सब्जी है और रोटी है जो मैंने बनाया हुआ है और दाल है थोड़ी जो बच्चों का मन होगा वो खाएंगी वो तो अभी पता नहीं कुछ भी तो चलिए सब्जी थोड़ी थोड़ी देर में करके इसे चलाते रहेंगे और सब्ज इसमें ज्यादा भी डाल सकते हैं लेकिन हम कमी डालते हैं तो यह वीडियो पसंद आई तो लाइक, सब्सक्राइब, शियर, कमेंट करना फिर से मिलेंगे नए ब्लॉग में हर हर महादेव वीडियो पसंद आया हो तो कमेंट करना ना भूले बाय गुड़नाइट टेक केर पिर से मिलेंगे नए ब्लॉग